तो हेलो दोस्तों, मैं यासिर शेख एक बार फिर से मेरे चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि photoshop में इमेज एडिट कैसे करते हैं। अभी मैं हूं photoshop में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये photoshop है, ओपन हो चुका है हमारे सामने। सबसे पहले जो मैं आज आपको बता रहा हूं कि इसमें से बैकग्राउंड कैसे क्रॉप करते हैं इमेज का पीछे से, और इसके टूल क्या-क्या यूज़ होने वाले हैं। पहले स्टार्टिंग के चार टूल मैं आपको बता देता हूँ, इसी का यूज़ करके हम बैकग्राउंड क्रॉप करेंगे। सबसे पहले ये जो टूल है इसका नाम है मूव टूल। मूव टूल मतलब एक जगह से दूसरी जगह यूज़ करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। कोई भी अगर कोई आ, मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, उसको एक जगह से दूसरी जगह यूज़ करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। तो अभी मैं एक फ़ाइल ओपन करता हूँ और आपको बताता हूँ इसको कैसे यूज़ करते हैं। तो फाइल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो एंटायर बॉक्स दिख रहा है आपको ब्लैक कलर का, ये जहाँ पे मैं माउस घुमा रहा हूँ, तो उस पर आके आपको डबल क्लिक करना है। ये ओपन हो गया आपके सामने। अभी मैं इमेज ओपन कर लेता हूँ। कहूँगा कि ये दांत है, इसका पीछे का जो बैकग्राउंड है, जो ब्लू आपको दिख रहा है, नीचे जो शेडो दिख रहा है, मतलब मिरर रिफ्लेक्शन दिख रहा है, इसको कैसे रिमूव करते हैं। सबसे पहले मैंने आपको ये अभी बताया था थोड़ी देर पहले, ये है मूव टूल। दूसरा ये जो है ये सेलेक्ट टूल इसको बोलते हैं हम, ठीक है। ये आप जो देख रहे हैं ये Rectangular Marquee tool, मतलब इससे सेलेक्ट करते हैं हम। अब इस पर जो छोटा सी आपको एरो दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये ओपन होगा। जैसे ही ओपन होता है तो आप देखिए इसमें अलग अलग तरीके के सिलेक्शन टूल है, मार्की टूल, मतलब एक है रेक्टेंगल, एक है ओवल शेप, एक सिंगल लाइन का और एक सिंगल एक सिंगल दो सिंगल कॉलम का, मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन और वर्टिकल लाइन का। तो मान लीजिए कि अगर हमें रेक्टेंगल ही चूज़ करना है तो हमने रेक्टेंगल ले लिया, इसको हमने एज अ रेक्टेंगल चूज़ कर लिया तो ये सेलेक्ट हो जाता है। सबसे पहले इसका यूज़ समझिए आप, यह सिलेक्शन टूल है, एक चीज़ समझ लीजिए आप। उसी तरह ये सेलेक्ट हो गया है। अभी कोई भी काम करने के बाद, ये photoshop, कोरल ड्रॉ, इलिस्ट्रेटर या जो भी कुछ होता है, इसमें कोई भी काम करने के बाद हमें कोई भी चीज़ या कोई भी टूल सेलेक्ट करने के बाद हमें एरो पे क्लिक करना होता है, ठीक है। एरो पे क्लिक करने के बाद ये हमने सेलेक्ट किया, अब ये सिलेक्शन हटाना है तो देखिए ये टुकड़ा हो जा रहा है एरो से, ये कट जा रहा है सेलेक्ट करने के बाद। अब ये सिलेक्शन हटाना है तो सेलेक्ट में जाके डी सेलेक्ट पे हमको करना होता है, ये जिसको जिसको हम लोग बोलते हैं कंट्रोल डी। ये देखिए यहाँ पे है डी सेलेक्ट, मतलब कंट्रोल डी, डी सेलेक्ट। तो उसी तरह ये है राउंड टूल, क्लिप टूल, इसको सेलेक्ट किया हमने, इसको डिलीट करना है तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, इसको यहाँ से एरो पे क्लिक करके मूव करना है तो कर सकते हैं, या फिर ये राउंड थोड़ा ऊपर नीचे हमारा सेलेक्ट हुआ है तो अगेन इस पर क्लिक करके इसको थोड़ा एडजस्ट भी कर सकते हैं हम, ये इसी पे क्लिक करके। उसी तरह इसको सेलेक्ट करके डी सेलेक्ट किया मैं, अगेन आपको बता रहा हूँ एक एक टूल का यूज़। उसी तरह ये सिंगल लाइन है, ये ये भी सिंगल लाइन ही है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। दूसरी चीज़ ये है लस्सो टूल। लस्सो टूल क्या करता है मैं आपको बताता हूँ। लस्सो टूल से हम माउस की क्लिक पकड़ के माउस की क्लिक पकड़ के इसको हम आ, इसके शेप के हिसाब से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। बस माउस की क्लिक पकड़ के ही रखना है हमें और तो ही हम सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज हम इसको सेलेक्ट नहीं कर सकते। तो माउस की क्लिक पकड़ने से एक डिसएडवांटेज क्या है, अब हमारा हाथ शेक करता है, उसकी वजह से हमारा सिलेक्शन बराबर नहीं हो पाता है। ये देखिए आप, ये देखिए आप समझिए आप मेरी बात, सेलेक्ट को डी सेलेक्ट किया अभी मैंने, तो उसी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। अगर हमें मान लीजिए कि ऐसे ही सेलेक्ट करना है रैंडमली, उसके लिए ये टूल प्रॉपर है, बट अगर हमको एज टू एज एक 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 एज सेलेक्ट करना है या पिक्सल, उसके लिए टूल बराबर नहीं है। इसको अगेन मैं डी सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं। उसी तरह सेम चीज़ पॉलीगॉन टूल, पॉलीगॉन टूल भी अच्छा ही है। ये क्या करता है कि एक बार एक बार क्लिक कीजिए आप टूथ पे, बस इसके एजिस के हिसाब से आप क्लिक करके छोड़ चलते रहिए। क्लिक कीजिए, जितना हिस्सा सेलेक्ट करना है आप सेलेक्ट कीजिए, क्लिक करके उसको लॉक कीजिए, क्लिक सेलेक्ट कीजिए, जितना हिस्सा सेलेक्ट करना है उसको क्लिक करके लॉक कीजिए, क्लिक कीजिए, जितना हिस्सा सेलेक्ट, जैसे कि मैंने सेलेक्ट किया इसको क्लिक करके अगेन लॉक किया, फिर इससे आगे बढ़ा, इसको लॉक किया, फिर अगेन इससे आगे बढ़ा। तो ये पॉलीगॉन टूल है, ये भी एज टू एज सेलेक्ट करता है, लेकिन इसमें कैसा होता है कि आप देख रहे हैं इसमें कर्व लाइन आने लग गई है। ये देखिए यहाँ पे आया, फिर अगेन ये एक पॉइंटर दिख रहा है, पॉइंटर कहाँ दिख रहा है मैं आपको बता देता हूँ मैं। ये देखिए ये जो है ये इतना हिस्सा जो है ये पॉइंटर दिख रहा है हमें। उसी तरह सेम चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, सेम ये जो तीसरा टूल है मैग्नेटिक टूल, ये काफ़ी अच्छा टूल है। ये क्या करता है, ये वो जो सरफेस का हिस्सा है, जो एक ही कलर का हिस्सा है, वो पकड़ के चलता है। ये देखिए एक बार सिर्फ मैंने क्लिक करके छोड़ दिया, ये ऑटोमेटिकली माउस के माउस के हिसाब से ये वो कलर के हिसाब से बढ़ रहा है आगे। अभी इसको मैंने जूम कैसे किया था आपको बताता हूँ मैं जूम करने का भी तरीका। कंट्रोल पकड़ा, कंट्रोल पकड़ के पकड़ के राइट साइड में अपना जो नम लॉक, नंबर लॉक का बटन है उसमें माइनस करेंगे तो ये माइनस होता है, प्लस करने के लिए कंट्रोल प्लस जूम करना होता है, ठीक है। और इसको मूव करना है तो स्पेस बार पकड़ते हैं तो ये हाथ बन जाता है, ये हाथ बन गया, वैसे इसको मूव करना होता है ऐसे, बस ये चल रहा है, ये देख लीजिए आप, बस ये चल चलते जा रहे हैं। अगर आपको लगता है कि प्रॉपर नहीं जा रहा है तो आप इसको बैक करके इसके जो पॉइंट है इसको डिलीट कर सकते हैं। मैं बैक कर रहा हूँ, बैक स्पेस बटन, बैक मतलब बैक स्पेस बटन से इसको मूव कर रहा हूँ मैं अभी। अगेन इसको मैंने माइनस किया, स्पेस पकड़ के इसको हटाया थोड़ा सी पोजीशन, ये देखिए आप, ये देखिए आप, ये देखिए, ये देखिए, ये पॉइंट जो मिला है अभी यहाँ पे, ये मैग्नेटिक टूल है, यहाँ पे जो सर्कल दिख रहा है आपको छोटा सी राउंड, मतलब ये पॉइंट टू पॉइंट ये मिल गया। अभी हम इसको क्लिक करके मर्ज कर दिया मैंने। तो ये क्या करता है, मैग्नेटिक टूल एक ही हिस्से के सरफेस या कलर को चूज करते हुए आगे बढ़ता है। तो अगेन मैं सेलेक्ट को डी सेलेक्ट किया, मुझे सबसे अच्छा टूल क्या लगता है मालूम है इसमें, सबसे बेस्ट photoshop में क्विक सिलेक्शन टूल और magic wand tool. Magic wand tool क्या करता है आपको मैं बताता हूँ। मैं सबसे पहले मैजिक वैंड बताता हूँ। मैजिक वैंड टूल एक ही हिस्से के कलर को सेलेक्ट करता है। मान लीजिए कि ये एक हिस्से का कलर है, तो ये क्या करता है, एक ही हिस्से के कलर को सेलेक्ट करके पकड़ के वही हिस्से के कलर को सेलेक्ट करता है। मान लीजिए कि ये जो हिस्सा है इसमें थोड़ा सी वाइटनेस है, तो ये वाइटनेस के हिस्सा जो भी इसको दिखा उतना सेलेक्ट किया। अगर यहाँ से मैं टॉलरेंस कम करूंगा तो ये कम हिस्सा सेलेक्ट करेगा। ये देखिए अभी मैं इसको डी सेलेक्ट किया अगेन, ये देखिए टॉलरेंस यहाँ से मैंने कम किया, मतलब वो जो उतना उसको हिस्सा दिख रहा है वही कलर के पैच का उसने उतना ही हिस्सा सेलेक्ट किया। अभी मान लीजिए इसमें एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अगर मेरे को यहाँ का भी हिस्सा सेम चीज़ सेलेक्ट करना है तो यहाँ का हिस्सा ये सिलेक्शन चला जा रहा है जो यहाँ पे था, यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ तो ये सिलेक्शन चला जा रहा है। इसमें सिलेक्शन अभी हमको ऐड करना है, तो ऐड करने के लिए ये बटन है, यहाँ से मैं बता रहा हूँ ऐड टू सिलेक्शन करना है, ताकि ये सिलेक्शन भी रहे और ये सिलेक्शन भी रहे और ये सिलेक्शन भी रहे, ये होता है। अब यहाँ से मैं टॉलरेंस इंक्रीज करता हूँ, 32 कर दिया मैंने एग्जाम्पल मान लीजिए। ये देखिए एक ही हिस्से के कलर को इसने सेलेक्ट किया। अगेन ये मैं तो मैग्नेटिक टूल ये काम में आता है। अभी मान लीजिए पीछे का बैकग्राउंड मैंने सेलेक्ट किया, ये देखिए आप, ये देखिए एक ही हिस्से का कलर उसने सेलेक्ट करते चला। मान लीजिए कि मैं इसको अभी कंट्रोल जेड करके अंडू करता हूँ, मान लीजिए कि मैं अभी इसको कंट्रोल जेड करके अंडू करता हूँ। अभी मैं इसको कंट्रोल जेड करके अंडू, मान लीजिए अभी मैं इसको सेलेक्ट किया, सॉरी सेलेक्ट किया, ये एक ही हिस्से के कलर को सेलेक्ट हुआ है। अभी मान लीजिए मैं इसको यहाँ से एक ही हिस्से के कलर को सेलेक्ट करते जा रहा हूँ। अभी देखिए ये नीचे भी सेलेक्ट हो गया, इसको अंडू किया मैं, इसका टॉलरेंस अगर मैं कम कर दूं तो ये मेरे को और हेल्प करेगा। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, तो इस तरीके से ये काम करता है। ये मैजिक वैंड टूल काफ़ी अच्छा है। सेकंड थिंग मैं आपको बता रहा हूँ, दूसरी चीज़ क्विक मैजिक सिलेक्शन टूल। मान लीजिए कि ये जो हिस्सा है, अभी ये जो दांत जो है काफ़ी छोटा है, इसको हमको बड़ा करना है, तो यहाँ सॉरी मान लीजिए कि ये जो सिलेक्शन टूल है, सिलेक्शन टूल का ये जो सिलेक्शन है जो काफ़ी छोटा दिख रहा है, इसको साइज इंक्रीज करना है तो यहाँ से इसकी साइज इंक्रीज कर सकते हैं। ये देखिए साइज बढ़ गया, यहाँ से और बढ़ा दिया, ये बढ़ गया। ये देखिए अभी ये एक ही एक ही सरफेस के कलर को ये सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ रहा है। ये देखिए ये कितना आसानी के साथ हो गया ये। अभी ये मैं जूम कर रहा हूँ, कंट्रोल ऑल्ट कंट्रोल प्लस करके ये ये होने लग गया जूम। अभी मान लीजिए मैं एक ही हिस्से के कलर को सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, ये देखिए, ये देखिए एजेस कितने शार्प, कितनी आसानी के साथ ये सेलेक्ट हो चुका है। ये ये देखिए मैं स्पेस पकड़ के इसको शिफ्ट भी कर रहा हूँ। ये देखिए अभी कुछ कुछ हिस्सा रह जाता है, जैसे कि मुझे मान लीजिए मैं परफेक्ट परफेक्शन के हिसाब से काम करना चाहता हूँ, कुछ कुछ हिस्सा ये छूट गया, यहाँ पे वाइट एज है, यहाँ पे भी थोड़ा कुछ हिस्सा छूट गया है राइट साइड में, टॉप टॉप से तो ऑलमोस्ट प्रॉपर ही है, नीचे से बॉटम से कुछ कुछ हिस्सा छूट गया है। उसके लिए मैं आपको बताता हूँ, उसके लिए एक है pen tool. Pen tool selection tool की तरह ही काम करता है, जो कि ये रहा। मैं ऐसी चीज़ें आपको पहले बता रहा हूँ जो कि नॉर्मल यूज में आती ही है सिलेक्शन में, तो यह है पेन टूल। धीरे धीरे करके मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि और बाकी टूल्स का क्या यूज़ है, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ पेन टूल जो कि सिलेक्शन टूल ही है। ये लिए पेन टूल पे आया मैं, अभी इतना हिस्सा रह गया है तो ये हिस्से पे मैंने जूम किया, <coughs> कंट्रोल प्लस या माइनस करके zoom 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 in zoom out, फिर स्पेस बार पकड़ के उसको रोटेट किया, स्पेस बार पकड़ते हुए हैंड हो जाता है, ये अभी इसको रोटेट किया। अभी इसको अगेन मैं प्रॉपर एजेस देके इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट कर रहा हूँ। ये देखिए पेन टूल क्लिक पकड़ा, ये यहाँ तक आया। अब ऑल्ट पकड़ के जो एक्स्ट्रा एज है ये इतना वाला ऊपर वाला, ऑल्ट पकड़ के इसको मैं कट किया। अगेन माउस की क्लिक पकड़ के इसको थोड़ा सी इसको सेलेक्ट किया प्रॉपर मैंने, कंट्रोल का ऑल्ट पकड़ के इसको मैंने यहाँ से आगे के एज को क्रॉप किया। क्यों क्रॉप करना पड़ता है, नहीं तो फिर ये आगे कर्व बन जाता है, इसके लिए इसको कट किया, यहाँ से ऑल्ट से कट किया मतलब, फिर वापस यहाँ पे आके मर्ज किया। मर्ज करता हूँ तो ये पेन टूल के नीचे थोड़ा सी सर्कल जैसा बन जाता है जीरो, मतलब ये पूरा हमारा जो है पाथ कंप्लीट हो चुका है, ये कंप्लीट किया। अब ये जो है सिलेक्शन इसमें ऐड करना है, इतना जो हिस्सा है जो अभी मैंने बनाया हूँ ट्रायंगल टाइप, इसको ऐड करना है, तो इसी हिस्से में आके राइट क्लिक करना है, इतने ही पोर्शन में मेक सिलेक्शन, उसके बाद ऐड टू सिलेक्शन, सॉरी अभी ये हम आ, ये ये ऐड नहीं, इसको सब्ट्रैक्ट करना है, इतना जो सिलेक्शन है उसमें से इसको निकालना है, तो सॉरी सब्ट्रैक्ट टू सिलेक्शन, ये हट गया, उतना हिस्सा हट गया। सेम अगेन चीज़ यहाँ पे भी आती है, अब यहाँ पे तो ये सेलेक्ट हो चुका है। अगेन मैं चाहता हूँ कि भाई यहाँ पे प्रॉपर ये जो हिस्सा है अभी ये ऐड हो जाए, ये सब्ट्रैक्ट नहीं है, ऐड हो जाए, तो मैं यहाँ से इसको आया सेलेक्ट किया, यहाँ से इसको आया सेलेक्ट किया, आपको जैसे मैंने बताया कि यहाँ से आया सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, ये देखिए सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, ये सेलेक्ट किया, ऑल्ट पकड़ के हर बार इसको कट भी कर रहा हूँ। अभी इतना हिस्सा सेलेक्ट करना है तो अंदर से कुछ भी सेलेक्ट करो चलेगा। बस यहाँ पे आके मैंने देखिए ये मर्ज किया, right click make selection add, इसको ऐड कर रहा हूँ मैं, ऐड, वो सब्ट्रैक्ट किया, ये ऐड किया, ऐड क्यों इतना पोर्शन ऐड किया, उसको सब्ट्रैक्ट क्यों किया, उतना पोर्शन माइनस किया मैंने, इसके लिए सब्ट्रैक्ट, ठीक है। अभी बता रहा हूँ अगर मैं कोई भी चीज़ इसमें अगर photoshop में हम आते हैं तो यहाँ पे पहले मैं बता रहा हूँ फाइल नेम और लिखा है आरजीबी, आरजीबी मतलब ये कलर मोड है।
तो सब दो तरीके के कलर मोड होते हैं, आरजीबी और सीएमवाईके। आरजीबी मतलब रेड ग्रीन ब्लू, जो आपकी और हमारी आंखें होती है वो रेड ग्रीन ब्लू ही देखती है। सीएमवाईके प्रिंटिंग फॉर्मेट में यूज होता है, श्यान मजेंटा येलो कान। वो दोनों का डिफरेंस मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ क्या होता है, वो पहले आपको समझना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका, आपको आगे आरजीबी और सीएमवाईके का मतलब समझेगा। ठीक है, कोई भी चीज़ आप याद रखिए कि सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बैकग्राउंड लेते हैं, ये बैकग्राउंड राइट साइड में लेयर्स को जानना जरूरी होता है। तो ये देखिए, ये एक्स्ट्रा पोर्शन सॉरी मैं देख नहीं पाया, अभी देखा हूँ आपसे बात करते हुए, आप लोगों को वीडियो बनाते हुए। अभी इसको भी यहाँ से मैं माइनस किया हूँ, ठीक है। अभी ये देखिए, तो कोई भी चीज़ अगर बैकग्राउंड होती है तो उसको बैकग्राउंड से हम क्रॉप नहीं कर सकते, तो इसको एज अ ये बैकग्राउंड को राइट साइड में जो लेयर होते हैं उसको बनाना पड़ता है, लेयर्स में इसको बैकग्राउंड को कन्वर्ट करना पड़ता है। और ये कन्वर्ट कैसे होगा, दो बार क्लिक करने पे, दो बार क्लिक करेंगे बैकग्राउंड पे तो ये बना रहा है कि ये न्यू लेयर, ओके, ठीक है। उसके बाजू में लेयर विजिबिलिटी है, इसको मैं माइनस किया तो ये गायब हो गया, सॉरी माइनस बोलता हूँ, सॉरी, इसको मैं क्लिक किया तो ये गायब हो गया, आंख बंद हो गई है, क्लिक किया तो ऑन हो गया, ठीक है। अभी सेम चीज, अभी अगर मैं लेयर बनाने के बाद इसको मैं डिलीट करता हूँ तो ये डिलीट हो जा रहा है दांत, तो मुझे दांत डिलीट नहीं करना है, मुझे इसका बैकग्राउंड डिलीट करना है। तो अगेन मैं इसको अंडू किया, ठीक है, सेलेक्ट में आया, इनवर्स मतलब जो मैंने सेलेक्ट किया है ये उसका उल्टा सेलेक्ट करे, तो जैसे ही मैं इनवर्स करूंगा तो देखिए ऑटोमेटिकली बाहर का हिस्सा सेलेक्ट हुआ है। ये ध्यान दीजिए आप, यही बाहर का हिस्सा सेलेक्ट हुआ है, तो मैं बाहर के हिस्से को अभी मैं डिलीट करूंगा, तो बाहर का हिस्सा सेलेक्ट हुआ है, अभी मैं दबाया हूं डिलीट, तो बाहर का हिस्सा ये जो है डिलीट हो चुका है, आप देखेंगे तो। और डिलीट होने के बाद अभी मैं क्या करूंगा, एरो पे क्लिक किया हूं मैंने, इमेज में आऊंगा, ये बाकी का हिस्सा जो पीएनजी दिख रहा है इसको मैं ट्रिम करूंगा। तो ट्रिम करने के लिए क्या, इमेज पे क्लिक किया, ट्रिम, ट्रिम किया मैंने, ओके किया, ठीक है। अभी इसके बाद सेलेक्ट में आया, अभी सेलेक्ट में आके इसको मैंने अभी सेलेक्ट लेयर को डी सेलेक्ट लेयर किया। अब इसको कभी भी आप याद रखिए, आप जब भी इसको फाइल सेव करें उसका बैकग्राउंड आपको ट्रांसपेरेंट चाहिए तो आपको फाइल पे आना है, सेव एज करना है। सेव एज करने के बाद जहां पे भी आपको सेव करना है, मैं एज अ पीएनजी इसको फाइल को मैं सेव कर रहा हूं, as a PNG. PNG file save करेंगे तो क्या होता है, इसका बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट ही रहेगा। टूथ, ये देखिए मैंने सेव किया, सेव। तो देखिए दोस्तों, ये भी इसको मैंने डेस्कटॉप पे सेव किया हूँ, ये फाइल हमारे सामने खुल चुकी है, ये ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड हो चुकी है फाइल की, और हम इसको अभी इजीली यूज़ कर सकते हैं। अभी जहाँ पे भी हमको यूज़ करना है इसका बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट है, इसके पीछे हम कोई भी बैकग्राउंड लगा दिए कहीं कोई वेबसाइट पे, कोई इलस्ट्रेटर फाइल में, तो ईजीली है इसका बैकग्राउंड एडिट हो जाएगा। और एक चीज़ मैं बता दूं, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं है, नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, जो रहेगी जो रहेगी photoshop के बेस पे ही, वो पूरी सीरीज़ मैं बना रहा हूँ photoshop पे ही कि कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.